हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको जो सर्दी में हमें soil की ज़रूरत पड़ती है, हम सब्जियाँ उगाते हैं, पालक, सरसों का साग, मेथी, धनिया, तो उसके लिए जो हमें soil चाहिए वो बिल्कुल हम जो हम घर में यूज़ होती हैं चीज़ें, हम उसका यूज़ कर सकते हैं। ये मेरे पास जो soil है, ये garden soil मैंने 50% ली है। ये सूखे पत्तों की खाद, वर्मी कंपोस्ट जिसको बोलते हैं, वो लिया है। ये मैंने हमारे यहाँ जैसे बोर्ड और नीम के वृक्ष होते हैं, उनके नीचे की soil ली है। आपके, मैं जो भी चीज़ें आपको बताऊंगी, अगर आपके पास कोई चीज़ नहीं है तो आप उसे मत लें, आ, कोई ज़रूरी नहीं है। और ये किचन वेस्ट, किचन वेस्ट से जो हमारी खाद तैयार होती है वो किचन वेस्ट लिया है। और इसमें मैंने सभी कुछ डाला हुआ है, इनमें बोन मिल भी डाला हुआ है, पर आपके पास नहीं है। मैं सभी बातें आपको वो बताऊंगी जो आपके पास उपलब्ध हों। ये लाइम चूना, बुझा हुआ चूना है, इसको आप ज़रूर एक चम्मच के हिसाब से आप डाल दें। वैसे मेरी कई वीडियो बनी हुई है इस पर, चूने का आप ज़रूर यूज़ करें। ये मस्टर्ड केक, सरसों की खली, सरसों की खली मेरे से कई मेरे भाई बहन व्यूवर्स पूछते हैं कि सरसों की खली डालें या नहीं डालें, पर आप डालें क्योंकि हमारे प्लांट्स को इतनी गर्मी चाहिए कि वो सरसों की खली से, मस्टर्ड केक से हमें मिल जाती है। तो इसको आप मोटे मोटे टुकड़े नहीं डालने हैं आपने, क्योंकि मोटे टुकड़े डालेंगे तो इसमें कीड़े, वाइट वाइट कीड़ा सा लग जाता है, जिससे हम आपको अच्छा नहीं लगेगा और स्मेल भी बहुत आएगी इसकी। इसलिए आप इसका पाउडर चूरा बना लें और सारी soil में मिक्स कर लें। और ये सैंड, रिवर सैंड जो हमारे यहाँ कंस्ट्रक्शन के काम आते हैं, जिससे हमारी जो ये सारी soil है ये हमारी बालू रेत बन जाएगी, यानी दोमट मिट्टी बन जाएगी, हल्की फुल्की बन जाएगी। एक ये काव डंक, आप डीकम्पोस्ट लिया हुआ काव डंक ज़रूर लें आ, सर्दी के मौसम के हिसाब से। इससे हमारी पालक, सरसों और ये धनिया, जो भी हमारे सर सब्ज़ियाँ हैं सर्दी की, उसमें इसकी पैदावार बहुत ज़्यादा होती है। आप काव डंक का यूज़ आप 80% के करीब कर लें तो बेस्ट है, क्योंकि हमारी ये उपजाऊ शक्ति को बढ़ाता है। ये सारी चीज़ें हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम अपना पोट भरेंगे तो आप देखेंगे कि आपको जो हमारे प्लांट्स को फूड की ज़रूरत है वो हमारी फूड की इन चीज़ों से पूरी हो जाती है।
जो नई बिगनर वीवर्स हैं जैसे अनीता, रानी, बीना, उन्होंने पूछा कि हमने कभी खाद ही नहीं दी थी, हमने अपने प्लांट्स को कभी ये खाद नहीं दी थी, पर आपकी वीडियो देखने के बाद हमें ऐसे लगता है कि हम खाद दें अपने प्लांट्स को। अरे भाई, जैसे हमें अपने फूड के लिए, हमें अपने शरीर को चलाने के लिए फूड की ज़रूरत होती है, तो इसी तरह प्लांट्स को भी आ, ये फूड ही है जो ये पड़ा है, ये सब फूड है उनका, तो ये आप ज़रूर दें अपने प्लांट्स को। तो इसलिए मैंने आप आपकी आपके समाधान के लिए ये मैंने ये वीडियो बनाई है। आप ज़्यादा से ज़्यादा काउडंग का यूज़ करें, ज़्यादा से ज़्यादा वर्मी कंपोस्ट और पत्तों की खाद और किचन वेस्ट आप ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करें। और एक मैं आप ये यहाँ पे और बताऊंगी कि कभी भी आप जो आप पुरानी बाल्टी या पोट लेते हैं, मेरे यहाँ तो काफ़ी बड़ा गड्ढा बनाया हुआ है मैंने, तो आपके पास अगर जगह नहीं है, आप कंपार्टमेंट में रहते हैं, तो आप पोट लें और होल मत करें, वो अंदर ही अंदर आपका जो पानी निकलेगा किचन वेस्ट का, वो अंदर ही अंदर हमारा ऑब्जॉर्ब हो जाएगा। और कुछ दिनों के बाद आप देखेंगे, एक महीने के बाद हमारी बिल्कुल सूखी soil तैयार हो जाएगी। ऐसे जैसे आप ये देख रहे हैं, ये पत्तों की खाद है, ये किचन वेस्ट है जिसमें मैंने सब कुछ डाला हुआ है, लाइम भी डाला हुआ है और सब कुछ जो भी आपकी वेस्ट, अंडे की छिलके हैं, चाय पत्ती है, सब इसमें डला हुआ है और ये बिल्कुल सूखी खाद बनी हुई है। तो इसलिए आप इन चीज़ों जो आपके पास नहीं है वो मत रहने दो, आपके पास जो चीज़ें हैं आप अपने प्लांट्स को ज़रूर दें और फिर आप उगाएं उसमें पालक मेथी, तो आप देखेंगे कि आपकी पैदावार बहुत अच्छी हुई है। तो ये आप ज़रूर मेरी वीडियो ज़रूर आप वॉच करें और अपने पोट्स को खुराक दें। मेरी वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक व शेयर करें और मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। थैंक्स.